फ्रेंड्स, कल का दिन अगेन एक और बहुत महत्वपूर्ण, बहुत इंपॉर्टेंट डे है। हमारी विशेस को मैनिफेस्ट करने में एक मिरेकल की तरह साबित होगा। कल एकादशी का दिन है और साल में काफ़ी सारी एकादशियाँ आती हैं। उन सारी एकादशी में कल का दिन बहुत बहुत ब्लेस्ड माना गया है, बहुत पावरफुल माना गया है। कल की एकादशी बहुत बड़ी एकादशी मानी गई है। ओके, सो कल Nirjala Ekadashi के नाम से जाना जाता है। ये मैं आज के वीडियो में क्यों बता रही हूँ, ये इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जब ऐसे बहुत महत्वपूर्ण दिन होते हैं तो उस दिन क्या होता है, इन सारे इंपॉर्टेंट डेज पे डिवाइन एनर्जीज एक्टिव रहती हैं। ब्रह्मांड से कुछ ऐसी एनर्जीज अर्थ की तरफ अट्रैक्ट होती हैं जिनकी पावर्स बहुत ज़्यादा होती है, बहुत हाई होती है। और जब ऐसे दिनों में आप अपनी विशेज़ के लिए कोई भी टेक्निक, कोई भी काम करेंगे तो वो बहुत ऑसम रिजल्ट, इंस्टेंट रिजल्ट देती है। ओके, सो इंस्टेंट रिजल्ट मिलता है, लेकिन हाँ, डेस्परेट नहीं होना है। ओके, सो अभी इसका क्या है कि Nirjala Ekadashi है तो लोग फास्ट रखते हैं पूरे दिन बिना पानी के। निर्जला मतलब होता है बिना पानी के, निर्जल, बिना पानी के फास्ट रखते हैं, भूखे प्यासे, बिल्कुल खाना भी नहीं खाते, पानी भी नहीं पीते और फिर व्रत में रहते हैं। अच्छा, ये व्रत विष्णु भगवान का होता है, ठीक है। अब क्या है कि डिपेंड करता है, सब लोगों को निर्जला नहीं रखना भी है या रखना भी है, वो अपनी बॉडी की क्षमता के अकॉर्डिंग, अपनी बॉडी के स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग आप रखिए। ज़रूरी नहीं है कि निर्जला है तो मतलब हर हाल में रखना ही रखना है, चाहे तबीयत ख़राब ही क्यों ना हो जाए, ऐसा मत करिएगा। ओके, किसी भी व्रत को, पूजा को करने के लिए आपके अंदर उतनी शक्ति होनी चाहिए कि आप उतने पॉजिटिव थॉट क्रिएट कर पाओ। अगर व्रत रख लो, निर्जल व्रत रख लो इस चाहत में कि हाँ हमारी wish पूरी हो जाएगी, और क्या हो कि लास्ट में आप बिल्कुल उस उतनी पावर भी ना रहे कि अपनी wish के बारे में सोच भी सको, तो कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। ओके, सो भगवान भी कहते हैं कि जब आप पूरी तरह से स्वस्थ हो, ठीक हो, तब स्मरण करो, वो ज़्यादा अच्छा है। ओके, सो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। ये छोटी सी बात मैंने बता दी है यहाँ पे। कल क्या करने वाले हो आप लोग, कल क्या ऐसा काम करोगे जिससे आप लोगों के एक सबसे पहली चीज़ आपके जो Karmic Effects हैं, जो हर एक की ज़िंदगी में है और सब परेशान है इससे। ओके, जो Karmic Effects हैं, आप लोग क्या होता है, बहुत बार टेक्निक्स कर रहे हो, आप लिखते हो ना कि हमने इतने टेक्निक्स किए, मंत्रास किए, गोल्डन मिनट कर रहे हैं, हमारा तो मैनिफेस्ट नहीं हो रहा, हमें तो रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं। तो क्या होता है, कई बार Karmic Effects होते हैं, सबको पता है Karmic Effects एक बार नहीं, बार बार, बहुत बार फोल्ड हो हो के आपकी लाइफ में आते हैं जो आपके Karmic Effects हैं। अच्छा, ये कार्मिक इफेक्ट हो सकता है मे बी इस जन्म का ना हो, पिछले जन्म का हो, ये डिफरेंट जोन में हम जा रहे हैं। ओके, बट इतना हमें पता है कि हम सबके कर्मों का बंधन रहता है, वो कर्म हमें इफेक्ट करते हैं, चाहे वो हमारी कुंडली में दोष निकल आते हैं जब आप शादियां करने चलते हो, कोई मांगलिक है, किसी का काल सर्प दोष है, किसी के कुछ दोष हैं, किसी में इतना सब कुछ कर रहे हो, कोई बरकत नहीं, तरक्की नहीं, उन सब लोगों के लिए कल का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। अपने कर्मों के बंधन से मुक्ति पाने के लिए आपको सिर्फ छोटे से उपाय करने हैं। क्या करना है, कल जो ये जेठ ज्येष्ठ एकादशी मतलब ये जो जेठ का महीना है, ये जो गर्मी की तपिश वाली, जो अभी बहुत गर्मी है, बहुत तेज़ गर्मी है, इस गर्मी में ये जो एकादशी आती है वो भी Nirjala Ekadashi और साल की सबसे बड़ी एकादशी। इस दिन आप कुछ भी गर्मी को काटने वाली चीज़ें अगर आप डोनेट करते हो, दान करते हो, किसी को कुछ देते हो, तो उससे आपको बहुत बड़ा पॉजिटिविटी मिलती है, पुण्य मिलता है एक तरह से। जो पुण्य वर्ड हम लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट, कि हम कहाँ से पुण्य कमा लें, और पुण्य कमाने के लिए बहुत कुछ करते भी हैं। तो कल का दिन तो मिस मत करिएगा। ये आपके लिए ही नहीं, आपके पूरे फैमिली मेम्बर्स के फैमिली में हर चीज़ में, आपकी पूरी लाइफ में आपको हेल्प करने वाला है। सो सारे साल अगर कुछ नहीं किया है, कोई बहुत ज़्यादा कोई डोनेशन नहीं की, कुछ नहीं किया, उन लोगों के लिए कल का दिन मिस नहीं करना है। कल आप क्या कर सकते हो, इस गर्मी से बचाव के लिए आपको जो भी चीज़ें आप दे सकते हो, बचाव के लिए आप चीज़ें डोनेट कर सकते हो। आपने देखा होगा रोड पे बहुत सारे नीडी चिल्ड्रंस होते हैं, राइट, और नीडी पीपल भी होते हैं। ओके, सो अभी गर्मी में क्या कर सकते हो आप, कुछ वैसे तो जगह जगह आप लोगों ने देखा होगा लोगों को शरबत पिलाते हुए, लोग बहुत शरबत पिलाते हैं आज के दिन। ओके, सो आज की तपिश, जब आप किसी प्यासे को पानी पिलाते हो और उसका गला तर होता है तो ऐसा लगता है ना पानी पी के कि आत्मा तर हो गई। उस सोल को जब आप इतनी हीलिंग एक तरह से दे, ये हीलिंग है, अननोइंगली आप हीलिंग ही दे रहे हो सोल को। ओके, सो आप किसी की सोल को वो शांति दे रहे हो, वो तृप्त मतलब वो सेटिस्फैक्शन दे रहे हो, वो वहाँ से जो पॉजिटिविटी और वहाँ से जो ब्लेसिंग आप एब्जॉर्ब करोगे, ये आपकी लाइफ में मिरेकल की तरह सिद्ध होगा, ये मान के चलिएगा। अच्छा, अब ये पॉसिबल नहीं है, बहुत से लोग वर्किंग होंगे, बहुत से लोग घर में होंगे, तो कैसे जाएं, कहाँ, किस तरह से, हम शरबत तो नहीं पिला सकते। ओके, तो क्या करें, सिंपल छोटे से उपाय कर सकते हो। आपने देखा होगा फ्रूटी या कोई भी फ्रूट जूस के टेट्रा पैक्स आते हैं, छोटे छोटे पैक्स आते हैं, हार्डली मुझे लगता है 10-15 रुपीज़ के या 20 रुपीज़ मैक्सिमम टेट्रा पैक्स मिल जाते हैं, राइट। सो वो टेट्रा पैक आपकी जो क्षमता है 10, 15, 20, 50, जितनी आपकी क्षमता है, कैपेबिलिटी है, उतने टेट्रा पैक्स जूसेस के आप लोग अपने पास रख लो, ठीक है। बाहर निकलो, घर से बाहर निकलो, बहुत लोग मिलेंगे। और ये देख के मत देना कि ये अगर बहुत से लोगों के मन में ये आ जाता है कि नहीं हमें सिर्फ गरीबों को ही देना है या सिर्फ जो बिल्कुल ज़रूरतमंद है उन्हीं को ही देना है, वो ठीक है, लेकिन रास्ते में होता है कई कई दफ़ा कि लोग, कोई से भी लोग आ रहे हैं, उनको प्यास लगी है, तो हर सोल इम्पॉर्टेंट है। उस समय किसी को किसी ऐसे आंकने की ज़रूरत नहीं है कि कौन बहुत नीडी है, कौन बहुत वैसा है। जो भी आपको मिलता है आप उसको अगर डोनेट कर सकते हैं, दे सकते हैं प्यास बुझाने के लिए, ज़रूर दीजिए, ये चीज़ आपको बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। अच्छा, बहुत से लोग क्या करते हैं, कुछ मतलब मैंने वही बोला ना, जिसकी जितनी पॉकेट अलाउ करती है, अपने पॉकेट के हिसाब से लोग अम्ब्रेला, छाता भी दान करते हैं, क्योंकि छाता अगेन आप अगर लेते हो अभी इस गर्मी में, तो गर्मी इस धूप से बचते हो। तो मैंने जैसा कि बोला, इस गर्मी की तपिश से बचने के लिए, इस गर्मी में थोड़ी सी ठंडक मिल जाए, उसके लिए आप जो भी डोनेट कर सकते हो। तो बेस्ट तो यही है कि आपको जूसेस, पानी की बॉटल, कुछ मीठा शरबत, ओके, अगर डोनेट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि जूसेस हम इतना नहीं कर सकते, रूह अफ़ज़ा उसका शरबत बना लो, वो आप डोनेट कर सकते हो। ओके, कुछ भी डिस्पोजेबल ग्लासेस ले जाओ, उसमें डाल के आप डोनेट कर सकते हो। मतलब बहुत सारे तरीके हैं, आप लोगों के खुद के बहुत सारे इनोवेशंस हो सकते हैं अगर आप खुद सोचोगे कि हम किस तरह से इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकते हैं। बट मेरा ये कहना है कि कल का दिन मिस मत करिएगा, कल प्लीज़ कुछ ना कुछ डोनेट ज़रूर कीजिए। और पीने का पानी तो ज़रूर आप अपने घर के टेरेस पे, बालकनी में पक्षियों के लिए, पशुओं के लिए, एनिमल्स के लिए, बर्ड्स के लिए कुछ ना कुछ पानी भर के ज़रूर रखिए। ओके, हम सब जानते हैं बर्ड्स, एनिमल्स, ये सब स्पिरिट्स होते हैं, राइट? और हमारे एंजल्स का भी काम करते हैं, इन्हीं के फेदर्स गिरते हैं तो हम ये सोचते हैं कि एंजल्स हमसे कनेक्ट कर रहे हैं। तो जब एंजल्स के कनेक्शन का हमें इन फेदर्स की ज़रूरत पड़ती है तो उन बर्ड्स के लिए कल पानी रखना बहुत ज़रूरी है। कल प्लीज़ अपने अपने घरों में, टेरेस पे, बालकनी में पानी का बर्तन भर के, मिट्टी का बर्तन, जैसे भी जिस भी चीज़ में पानी आप ज़रूर रखिए एनिमल्स के लिए। कल जितने लोगों को पानी से गला तर होगा उनकी पॉजिटिविटी आप लोग एब्जॉर्ब करोगे और ये आप लोगों को सारी पूरी लाइफ हेल्प करेगा। It's not only कि सिर्फ अभी के लिए कह रही हूँ, सारी लाइफ में आपको हेल्प करेगा। अच्छा, खुद के लिए क्या आप कल कौन सी टेक्निक कर सकते हो? कल आप लोगों के लिए जो ब्लेस्ड टेक्निक रहेगी, ब्लेस्ड मतलब सुपर ब्लेस्ड, वो है वाटर अफर्मेशन। कल क्योंकि पानी की तलब बहुत ज़्यादा रहती है, कल पानी की पावर्स इतनी बढ़ जाती हैं क्योंकि वो डिमांड में है। ओके, हमें पता है ना, जो चीज़ ज़्यादा डिमांड में रहती है उसकी वैल्यू, उसकी प्राइस हमेशा बढ़ जाती है। वही चीज़ सेम यहाँ भी है। ओके, क्योंकि कल पानी की तलब सबसे ज़्यादा है, कल पानी पिलाया जाता है, कल पानी की ज़रूरत, पानी से ही ये Nirjala Ekadashi का रिलेशन है। अब क्या करना है, कल आप जब भी पानी पिएं, जो लोग व्रत रख रहे हैं, अगर Nirjala Ekadashi का व्रत रख रहे हो, बहुत बहुत अच्छा है, तो तब आप जो व्रत में हैं वो लोग क्या करेंगे, व्रत शुरू होने से पहले ही आप लोग पानी पी के शुरू करते हो, चाहे वो आप बिल्कुल सूरज उगने से पहले पानी पी लो, ऐसा होता है, ठीक है। और व्रत खत्म करने के बाद जब आप अपना फास्ट तोड़ते हो, जिसे पारण कहते हैं, उस टाइम पे भी आप पानी पीते हो। जब भी आप पहला पानी पियोगे, व्रत शुरू करने से पहले वाला भी और व्रत खत्म होने के बाद वाला भी पानी पियोगे, उस पानी को अपनी अपनी विशेस के लिए अफर्म करके पियोगे। जितनी भी विशेस है सब अफर्म करके पियो। ओके, आप उसमें 3 बार हर wish को रिपीट करके पी सकते हो।
अब यहाँ पे बाकी लोग जो व्रत नहीं कर रहे हैं वो कल के दिन जब भी पानी पियोगे, पानी में अपनी विशेष के लिए अफर्मेशन दीजिए और फिर उस पानी को कंज्यूम करिए। जितनी भी बार हो सके तो कांच का ग्लास रखिए। ओके, कांच बहुत अच्छा होता है इस चीज़ के लिए, वाटर अफर्मेशन के लिए। कांच के ग्लास में पानी को अफर्म करके पीजिए। अगर ऑफिस में है और वहाँ पे कांच का ग्लास नहीं है, स्टील का ही ग्लास है तो कोई बात नहीं, जो अवेलेबल है, लेकिन जब भी पानी पियोगे पानी को अफर्म करके अपनी विशेष के लिए पियो। अफर्मेशन में कैसे अफर्मेशन देंगे आप? सिंपल बोलोगे, thank you universe, मेरी सो एंड सो wish पूरी हो गई है, I am so happy. Suppose अगर जॉब के लिए बोल रहे हो, thank you universe, I have got my dream job, मुझे मेरी ड्रीम जॉब मिल गई है, मैं बहुत खुश हूँ। इसी अफर्मेशन को 3 बार रिपीट करो, पानी में देखो, पानी में ये इंटेंशन दो और फिर इस पानी को पी लो। तो कल का दिन बहुत मैजिकल सिद्ध होगा। लेकिन हाँ, आप लोग जो भी वाटर टेक्निक कर रहे हैं, प्लीज़ I would request कि कुछ ना कुछ ज़रूर पीने की चीज़ें, तरल पदार्थ, लिक्विड आप ज़रूर डोनेट करें, दान करें, दें, पिलाएं। दान भी क्या मतलब पिलाएं लोगों को। ओके, बाहर जाएं, बाहर बहुत से लोग मिलेंगे। अगर आप लोग घर से बाहर बिल्कुल नहीं जा सकते तो कोई बात नहीं, एटलीस्ट पशु पक्षियों के लिए, बर्ड्स के लिए कुछ पानी का भरा हुआ रख दें। ओके, सो इस तरह से कल के दिन को यूटिलाइज करना है। कल का दिन साल का सबसे बड़ा एकादशी माना जाता है, तो इसको आप लोगों को करना ही करना है। ओके, अच्छा, इस एकादशी का व्रत कैसे करना है, कब शुरू होगा, कब खत्म होगा, कौन से कल करना है या परसों करना है, 2 दिन का पंचांग में आ रहा है हिंदू कैलेंडर के अकॉर्डिंग। और फिर व्रत किस तरह से करना है, किसकी पूजा करनी चाहिए, क्या करना चाहिए, कि क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, वो सारा मैं ज्ञान 24 के वीडियो में डाल दूंगी, अपलोड कर दूंगी। ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, मैं विष्णु सहस्त्र नाम का, विष्णु जी के 1000 नामों का उच्चारण करके एक वीडियो अभी अपलोड कर दूंगी इस पर। कल के दिन विष्णु जी के जितने नामों का उच्चारण करें बहुत अच्छा होता है। और मेरा ये मानना है कि हम जब विष्णु जी के 1000 नाम लेते हैं तो एक बार विष्णु भगवान हमारी तरफ ज़रूर देखते हैं और उनका एक बार का देखना ही हमारी ज़िंदगी बना देता है। तो मैं विष्णु जी के 1000 नामों का उच्चारण करके एक वीडियो डाल दूंगी। आप उस वीडियो को सुनते हुए विजुअलाइज कीजिएगा कि आपकी wish पूरी हो गई है। प्रेजेंट टेंस में विजुअलाइजेशन रखिएगा अपनी विशेस की और विष्णु जी के नामों को सुनिएगा, बस सिर्फ सुनिएगा, मत परेशान होइएगा कि इसका चैंटिंग कर लें। अगर जो चैंटिंग करना चाहते हैं प्लीज़ करिए, बहुत अच्छा है। लेकिन कल एक बार, दिन में एक बार कम से कम, वैसे जितनी भी बार आप करना चाहें कर सकते हैं। विष्णु जी के नामों को सुनने के लिए कोई वो नहीं है कि कितना टाइम स्पेसिफिक है, कुछ है। आप जब मर्जी तब इसे कान में लगाइए, लेट जाइए, सुनते हुए अपने wish को विजुअलाइज कर लीजिएगा। डेफिनेटली मैनिफेस्ट होगी, ज़रूर मैनिफेस्ट होगी। और मेरी भी यही wish है आप लोगों के लिए कि आप सबकी जो भी विशेज़ हैं, छोटी बड़ी जो भी है, ट्रू विशेज़, ओके, वो सब जल्दी जल्दी मैनिफेस्ट हो। So that's all guys, thank you so much and God bless you.